हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल जिसका नाम है government exams funda. cds के एग्ज़ाम में जो sentence rearrangement के क्वेश्चंस आते हैं वो आज हम डिस्कस करेंगे कि उनको अप्रोच कैसे करते हैं। एक वीडियो इन पर मैंने पहले भी बनाई थी, आज फिर से कुछ क्वेश्चंस लिए हैं जो लास्ट टाइम cds 1 2019 में आए थे, उसके रिलेटेड क्वेश्चंस लिए हैं। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आपके पूरे मार्क्स आते हैं इंग्लिश में, सभी के आने भी चाहिए, लेकिन दिक्कत क्या होती है कि आप लोग इस पर बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट कर देते हैं, क्योंकि इसके अगर 10 क्वेश्चन आए थे लास्ट टाइम, हो सकता है अगली बार 15 क्वेश्चन भी आ जाए। तो अगर 10 से 15 क्वेश्चन को आप बहुत ज़्यादा टाइम लोगे तो 2 घंटे में आपका पूरा पेपर नहीं होता। जिन लोगों के साथ ये प्रॉब्लम है कि इंग्लिश का पेपर पूरा नहीं होता, उनका सबसे ज़्यादा टाइम वेस्ट इन्हीं क्वेश्चंस पे होता है। तो इनको अप्रोच कैसे करना है sentence rearrangement के क्वेश्चंस, इनको आज हम डिस्कस करेंगे। इनमें होता क्या है, हमें दो स्टेटमेंट्स दी होती है, फर्स्ट और लास्ट, एस वन एस सिक्स और पी क्यू आर एस, जो हमारी चार स्टेटमेंट्स है उनको इन दोनों के बीच में सही ऑर्डर में फिट करना होता है। चार ऑप्शंस होती हैं, तो कैसे अप्रोच करना है उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, cds का ग्रुप जो है हमारा शुरू हो चुका है व्हाट्सएप पर। उसके बारे में कोई भी डिटेल लेनी हो, कोई भी जानकारी लेनी हो तो आप eight six nine nine two four seven four nine one पर मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए अब शुरू करते हैं कि ये जो cds 1 2019 में क्वेश्चंस आए थे इनको अप्रोच कैसे करना है। सबसे पहला क्वेश्चन देखने से पहले sentence rearrangement कुछ बातें आप समझ लीजिए। एक कि हमारे पास ऑप्शंस हैं तो कभी भी हम पूरा एक एक चीज़ पढ़ के सॉल्व नहीं करेंगे। दूसरी चीज़, जो सही तरीके से सॉल्व करते हैं उनको भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अगर आप सारी चीज़ों को पहले डीपली एक एक लाइन को पढ़ेंगे उसमें बहुत ज़्यादा टाइम जाएगा। इस वजह से कुछ टेक्निक्स हैं वो हमें फॉलो करनी होंगी अगर हमें इन क्वेश्चंस को जल्दी सॉल्व करना है, क्योंकि हमारे पास ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस का यूज़ करना है। जो हम टेक्निक्स लगाएंगे उस पर भरोसा रखना है, जिसके कारण ये क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपको टाइम लगेगा तो एक मिनट लगेगा, एक मिनट से ज़्यादा नहीं। अब चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपने याद क्या रखनी है चीज़ें। एक तो कंजंक्शन, कंजंक्शन कंजंक्शन का इनमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है रोल होता है, क्योंकि कहीं कोई भी सेंटेंस अगर किसी कंजंक्शन से शुरू हो रहा है, जैसे एंड, इफ, बट, तो इनका क्या मतलब है? ये हमें ये बताती है कि उस सेंटेंस से पहले कोई और सेंटेंस आएगा। जब हमें पता चल गया कि उससे पहले कौन सा सेंटेंस आएगा तो हम क्या करेंगे, उस सेंटेंस को ढूंढ लेंगे और फिर अपनी ऑप्शंस की तरफ जाएंगे। इसके अलावा दूसरी चीज़, ये जो चार सेंटेंस है इनमें से किसी दो सेंटेंस का भी पेयर बन गया तो हमारा काम आधे से ज़्यादा ख़त्म। पेयर कैसे बनता है? अगर सेम चीज़ की बात हो रही है किसी दो सेंटेंस में, हमें ये कंफर्म हो जाता है कि ये दोनों सेंटेंस आगे पीछे आएंगे, उसको कहते हैं पेयर बनना। अगर कोई पेयर बन गया है उसके थ्रू कैसे जाएंगे उसके बारे में भी आज चर्चा करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमने याद रखनी है। इसके अलावा प्रोनाउन, प्रोनाउन का बहुत महत्वपूर्ण यूज़ होता है, क्योंकि अगर किसी पैराग्राफ में मैं डायरेक्टली यूज़ कर रहा हूँ कोई प्रोनाउन, हो सकता है कि उससे पहले किसी लाइन में उसने नाउन यूज़ किया हो, तो वो भी हम ढूंढेंगे। ये कुछ ही चीज़ें हैं, पेयर बनाना, ऑप्शन को एलिमिनेट करना, प्रोनाउन, कंजंक्शन, इसके बारे में देखेंगे और आज सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे एक मिनट के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखते हैं जो पहला क्वेश्चन था। जैसे ही पहले हमने क्या करना है, हमारी अप्रोच क्या रहेगी, दो सेंटेंस पहला और लास्ट वाला पढ़ना है, उसके बाद हम डायरेक्टली कोशिश करेंगे जल्दी आंसर निकालने की। जो पहला सेंटेंस था उसमें क्या बात हो रही है, he no longer dreamed of storms nor of women nor of great occurrences nor of great fish nor fights nor contest of strength nor of his wife. ठीक है, अब लास्ट वाला सेंटेंस था, he urinated outside the shack and then went up the road to wake up the boy. दो सेंटेंस पढ़ लिए, अब हमने इसको अप्रोच कैसे करना है। देखिए, जैसे ही मेरे सामने सेंटेंस होंगे मैं क्या ढूंढने की कोशिश करूंगा, सबसे पहले प्रोनाउन और उसके बाद क्या बात करूंगा, ढूंढने की कंजंक्शंस। ये अगर मुझे मिल गए या कोई पेयर बन गया तो मेरा काम हो जाएगा आसान। देखिए, यहाँ पर भी ही की बात हो रही है, यहाँ पर भी ही, पहला वर्ड है ही, इधर भी ही, इधर भी ही, इधर दे। अब यहाँ पर दे की बात हो रही है। जब जो मैंने पहले दो सेंटेंस पढ़े, दो सेंटेंस से मुझे यही हिंट लेना था कि उनमें बात क्या हो रही है। जब मैंने दो सेंटेंस पढ़े थे उनमें मैंने देखा यहाँ पे सिर्फ एक ही बंदे की बात हो रही थी, लास्ट वाले सेंटेंस में भी एक ही बंदे की बात हो रही थी, लेकिन ये जो लास्ट सेंटेंस है इसमें दे का यूज हुआ है।
दे का मतलब है बहुवचन, यानी कि इससे पहले कोई ऐसा सेंटेंस ज़रूर आया होगा जिसमें प्लूरल लोगों की बात हो रही है, बहुवचन की बात हो रही है, उसी के बाद जो हमारा एस वाला सेंटेंस है आ सकता है। अब हम क्या करेंगे, जैसे ही मैंने दे देखा तो मैं बहुवचन जिसमें एक से ज़्यादा लोगों की बात हो रही हो जिनके लिए दे का यूज़ हुआ है वो सेंटेंस ढूंढूंगा ताकि मेरा आंसर आ सके। अब इसमें एक ही बंदे की बात हो रही है तो ये तो नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता। He never dreamed about the boy, यहाँ भी एक बंदा है तो हमारा पी भी नहीं आएगा। Q, he only dreamed of places and of the lions on the beach now, यहाँ पे लॉयंस है, यहाँ पे बहुवचन है, यहाँ पे बहुवचन आ गया, एक से ज़्यादा चीज़ें थी, यानी कि यहाँ पे जो हमारा दे यूज हुआ है वो इनके लिए हुआ है, यानी कि हमारा पहले क्यू आएगा उसके बाद एस आएगा। ये हमारा बन गया पेयर। इस तरह से हमने पेयर बनाना था। यहाँ पर भी एक ही बंदे की बात हो रही थी तो आर भी जो हमारी स्टेटमेंट नहीं आएगी, एस पहले आएगा क्यू फिर आएगा एस। तो इससे हमें पता चल गया कि हमारा जो आंसर होगा वो होगा option number C. Option C ही आंसर क्यों होगा, क्योंकि हमें पता चल गया था कि क्यू के बाद आएगा एस, क्यू के बाद आएगा एस और इमीडिएटली क्यू के बाद एस आएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुवचन की बात हो रही थी और उसी के लिए दे का यूज किया है, यानी कि क्यू और एस साथ साथ आएंगे और उनमें से क्यू पहले आएगा एस बाद में। ऑप्शन ए, ए में ऐसा हो रहा था नहीं, इस वजह से ऑप्शन ए आंसर नहीं होगा। ऑप्शन बी में ऐसा हो रहा है नहीं, बिल्कुल ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे एस क्यू से पहले है तो ऑप्शन बी भी नहीं होगा। ऑप्शन डी होगा नहीं होगा, सिर्फ एक ही स्टेटमेंट है जिसमें एस से पहले क्यू आ रहा है, वो है ऑप्शन सी। इस वजह से हमारा आंसर होगा ऑप्शन सी। यानी कि जैसे ही मैंने पेयर बना लिया, किसी कंजंक्शन या प्रोनाउन को ढूंढ लिया जिसकी वजह से पेयर बना मेरा क्यू और एस का, उससे मुझे पता चल गया हमारा आंसर आएगा ऑप्शन सी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे किसकी बात हो रही है। सबसे पहले पढ़ेंगे एस वन की स्टेटमेंट, फिर S six. We don't know after sixty years of education how to protect ourselves against epidemics like cholera and plague. यहाँ पे बात हो रही है एजुकेशन की, कोलरा की और प्लेग की। Last statement, this is disastrous result of the system under which we are educated. ठीक है, इतनी बात हो गई। अब मैंने क्या करना है, कंजंक्शन, प्रोनाउन या पेयर बनाने की कोशिश करनी है। कंजंक्शन मुझे कोई दिख रही है पी क्यू आर एस में? बिल्कुल दिख गई मुझे। पी में कंजंक्शन दिखी इफ, इफ है कंजंक्शन, इफ तभी लगता है दो सेंटेंस को जोड़ने के लिए, यानी कि इससे पहले भी कोई सेंटेंस आया होगा। अब मैं इस सेंटेंस को पढ़ूंगा और इस सेंटेंस से पहले वाला सेंटेंस ढूंढने की कोशिश करूंगा। ये सेंटेंस क्या है? If our doctors could have started learning medicine at an earlier age they wouldn't make such a poor show as they do. अब यहाँ पे बात हो रही है डॉक्टर की, यानी कि इससे पहले वाली स्टेटमेंट में भी डॉक्टर का जिक्र होगा। अब डॉक्टर का जिक्र किस स्टेटमेंट में हो रहा है वो देखना है। ऑप्शन क्यू, यहाँ पे किसी डॉक्टर का जिक्र नहीं हो रहा, घर का जिक्र हो रहा है, हाइजीन का जिक्र हो रहा है, यानी कि पी से पहले क्यू तो नहीं आएगा। R, I consider it very serious blot on the state of our education that our doctors. अब यहाँ पे बात हो रही है डॉक्टर्स की, यानी यहाँ पे भी एस में भी बात नहीं हो रही, डॉक्टर्स की बात हो रही है आर में। यहाँ पे इफ में मैंने देखा, इफ से पहले वाली स्टेटमेंट ढूंढनी थी, इफ वाली स्टेटमेंट में डॉक्टर की बात हो रही थी, इसका मतलब इससे पहली वाली स्टेटमेंट में भी डॉक्टर की बात होगी, यानी कि पी से पहले आएगा आर, यानी कि दोनों इकट्ठे आएंगे, उनमें से आर पहले आएगा, पी बाद में आएगा। ये मेरा बन गया पेयर। अब मैं जाऊंगा ऑप्शंस की तरफ, जहां पे भी मुझे आर पी इकट्ठे दिखेंगे वो मेरा आंसर होगा। यहाँ पे आर पी इकट्ठे नहीं है, ये आंसर नहीं है। यहाँ पे ऑप्शन बी, ऑप्शन बी में आर और पी इकट्ठे हैं, लेकिन मुझे पता है आर पहले आएगा पी बाद में। ऑप्शन बी भी नहीं होगा, ऑप्शन ए भी नहीं होगा। ऑप्शन सी, यानी कि इसका आंसर भी होगा ऑप्शन सी, क्योंकि आर और पी है इकट्ठे, आर है पी से पहले, तो हमारा आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन सी। तो चलिए चलते हैं आगे। अब आगे देखते हैं। अब हम बहुत ही ज़्यादा जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। पहले वाले दो में ज़्यादा टाइम इसलिए लगा क्योंकि मैं आपको समझाना चाह रहा था चीज़ें। अब जैसे देखिए फोर्टी थर्ड, जैसे ही मैं अपना क्वेश्चन खोलूँगा तो मुझे पता चल गया है कि मैंने कौन सी चीज़ों को टारगेट करना है, पर नाउन को टारगेट करना है, कंजंक्शन को और पेयर बनाने की तरफ। इनमें से कोई भी एक चीज़ भी लग गई तो हमारा आंसर उसी वक्त आएगा। अब देखिए जैसे ही मैंने अगला क्वेश्चन देखा फोर्टी थर्ड, सबसे पहले हमारा ध्यान कहाँ जाना चाहिए, कंजंक्शन की तरफ। यहाँ पे आर वाली स्टेटमेंट जो है वहाँ पे कंजंक्शन यूज हो रही है, बट, बट कंजंक्शन है, यानी कि इससे पहले कोई ना कोई जो है कोई और स्टेटमेंट आई होगी, तो इस वजह से हम वो स्टेटमेंट देखेंगे। सबसे पहले but they can not harm us unless we become weak until the body is ready and predisposed to receive them. यानी कि यहाँ पे बात हो रही है कि हम वीक हो जाएंगे अगर बॉडी हमारी तैयार नहीं होगी उनको रिसीव करने के लिए। यानी कि यहाँ पे हार्म की बात हो रही है, बॉडी को नुकसान की बात हो रही है, तो इससे पहले वाली स्टेटमेंट में भी कुछ इस तरह की ही बात हो रही होगी, उसे देखना है।
पी में क्या ऐसी बात हो रही है? They dare not approach us, they have no power to get a hold on us until the mind is weakened. नहीं, इसमें कोई ऐसी बात ही नहीं हो रही जो बॉडी के पास आए बॉडी डैमेज हो जाए। Q, weakness leads to all kind of misery, यहाँ तो वीकनेस की बात हो रही है, ये भी नहीं हो सकता। Last statement, there are hundred of thousand of microbes surrounding us. अब यहाँ पे बात हो रही है, क्योंकि यहाँ बात हो रही थी कि बॉडी के पास आने की, बॉडी के अंदर आने की, और यहाँ भी बात हो रही है कि हमारे आसपास काफ़ी माइक्रोब्स हैं, यानी कि हमें पता चल गया कि एस आएगा पहले, आर आएगा बाद में, एस और आर का पेयर है। अब देखेंगे एस और आर जहां पर भी इकट्ठे दिखे वो हमारा आंसर होगा। ऑप्शन ए में ऐसा है? बिल्कुल नहीं, यानी कि ऑप्शन ए आंसर नहीं है। ऑप्शन बी में एस और आर इकट्ठे हैं? नहीं, ऑप्शन बी में भी नहीं है, ऑप्शन सी भी नहीं है, हमारा आंसर होगा ऑप्शन डी। तो चलिए चलते हैं आगे। अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, सेम तरह से अप्रोच करेंगे। सबसे पहले Nobel Prize for Economics in 2018 was awarded to Paul Romer and William Nordhaus for their work in two separate areas. अब यहाँ पे बात हो रही है नोबेल प्राइज की, जिनको मिला उनकी और उनके द्वारा किए गए वर्क और काम की। अब हम अप्रोच कैसे करते हैं, प्रोनाउन देखेंगे, कोई पेयर बन रहा है देखेंगे या कंजंक्शन देखेंगे। तो कंजंक्शन मुझे दिखी पी में, यानी कि पी की मदद से मैं उससे पहले वाली स्टेटमेंट निकाल सकता हूँ। पी में बात हो रही है but there is a common thread in their work. यहाँ पे बात हो रही है काम की। मैंने पहली स्टेटमेंट में भी पढ़ा था कि काम के रिलेटेड बात हो रही है, इससे ये क्लियर हो गया कि पी से पहले आएगा एस वन। अब एस पी से पहले आएगा एस वन, यानी कि हमारा ऑप्शन जो स्टार्ट होगा, आंसर स्टार्ट होगा वो पी से होगा, यानी कि हमारा या तो आंसर ऑप्शन ए होगा या ऑप्शन बी। सी और डी कर दिया एलिमिनेट। अगर आप दो ऑप्शंस एलिमिनेट कर देते हैं तो आप ऑप्शंस के थ्रू जा सकते हैं, यानी कि ए और बी दोनों को फिक्स करके देख लीजिए, सेट करके देख लीजिए कि आंसर कौन सा है। अगर नहीं करना तो हम कंटिन्यू कर सकते हैं, पेयर बनाएंगे। अब हमें क्लियर हो गया सी और डी ऑप्शन नहीं है, एस वन के बाद आएगा पी। अब बनाएंगे पेयर। पेयर बनाने का सबसे आसान तरीका है कोई कॉमन वर्ड ढूंढ लो। जैसे हम कंजंक्शन में कर रहे थे कि सेम आइडिया कंजंक्शन, एक चीज मैं बताना भूल गया कि जो हमारी कंजंक्शन होती है वो सेम आइडिया को लिंक करती है, इसी पे बेस्ड हमारी सारी एक्सप्लेनेशन थी। इसी वजह से जैसे बट के इधर वाली स्टेटमेंट में काम की बात हो रही थी तो बट के इस साइड वाली स्टेटमेंट में भी काम की बात होगी। Conjunction always connect two sentences with similar ideas, ये हमें पता होना चाहिए। तो इसी तरह से हमने पेयर बनाना है जब, तो सेम वर्ड ढूंढ लीजिए। अब जैसे यहाँ पे इम्पैक्ट की बात हो रही है, यहाँ पे भी इम्पैक्ट की बात हो रही है, इन्होंने स्टडी किया इम्पैक्ट को, यहाँ पे भी इम्पैक्ट की बात हो रही है। अब देखिए यहाँ पे इम्पैक्ट की डेफिनेशन दी जा रही है, तो आर और एस इकट्ठे आएंगे, हमें इतना पता चल गया क्योंकि यहाँ भी इम्पैक्ट की बात है और यहाँ पे भी इम्पैक्ट की बात है, और इनमें से पहले कौन सा आएगा वो दो तरह से पता चल सकता था, क्योंकि सबसे पहले यूज हमारा आर वाली स्टेटमेंट में हुआ है, क्योंकि जो हमारे जो नोबेल प्राइज विनर्स है वो इनकी स्टडी कर रहे हैं, उसके इम्पैक्ट की स्टडी कर रहे हैं, और यहाँ पे इम्पैक्ट को डिफाइन किया गया है, यानी कि पी से हमारी स्टेटमेंट स्टार्ट होगी और हमें पता चल गया एस से पहले आएगा आर, आर और एस आएंगे इकट्ठे, और इन दोनों में से आर और एस इकट्ठे हैं, पहले कौन सा आता है वो भी देखने की ज़रूरत नहीं थी वैसे तो, क्योंकि हमारे पास ऑप्शन ही दो बची हैं। जैसे ही हमें पता चला यहाँ पे भी इम्पैक्ट है, यहाँ पे भी इम्पैक्ट है, यानी कि आर और एस आने थे इकट्ठे और आर और एस इकट्ठे इन दोनों में से एक ही स्टेटमेंट में दिख रहे हैं, वो है ऑप्शन ए, तो ऑप्शन ए होगा हमारा आंसर। अब आगे देखते हैं, few scientist manage to break down the walls of the so called ivory tower of academia and touch and inspire people who may not otherwise be interested in science. यानी कि ये इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ है, यहाँ पे एज इट इज कोई हिंट नहीं मिला। Last statement, not many would have survived this, let alone excelled in the manner he did. यहाँ पे किसी आदमी की बात हो रही है जिसने किसी चीज से अपने आप को जो है बाहर निकाला, उस चीज से लड़ा, सरवाइव किया और उस क्षेत्र में एक्सीलेंस को छुआ। यानी कि एस सिक्स से पहले कोई ऐसी स्टेटमेंट हमारे पास होगी जिस चीज से उस बंदे ने अपने आप को सरवाइव किया। अब यहाँ पे देखिए हमें कैसे पता चलता, यहाँ पे सिर्फ एक ही है यहाँ पे, क्योंकि इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ था, बाकी हर जगह ही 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 का यूज हो रहा है, यानी कि प्रोनाउन का यूज हो रहा है। प्रोनाउन का यूज करने से पहले नाउन आना चाहिए था, नाउन एक ही स्टेटमेंट में है, वो है स्टेटमेंट नंबर जो हमारी पी है, स्टीफन हॉकिंग, यानी कि हमारा जो पैराग्राफ शुरू होगा वो होगा पी से, हमारा आंसर भी शुरू होगा पी से। एक ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गई, बाकी कैसे करेंगे? अब देखिए दूसरी statement, around this time he was diagnosed with amyotrophic lateral sclerosis an incurable motor neuron disease and given 2 years to live. देखिए यहाँ पे बात हो रही है कि जो उनको डिजीज, जो उनकी डायग्नोज हुई और उनको 2 साल मिले कि आप सिर्फ 2 साल ही जीवित रहेंगे। और लास्ट स्टेटमेंट में क्या बात हो रही थी इसी चीज़ की कि इस चीज़ से कोई और बंदा तो सर्वाइव भी नहीं कर सकता था, उन्होंने सर्वाइव किया और फिर एक्सीलेंस को भी छुआ, यानी कि एस सिक्स से पहले हमारी स्टेटमेंट आएगी क्यू, यानी कि हमारी एस वन के बाद आएगा पी, पी से शुरू होगा और लास्ट वाला जो होगा वो होगा क्यू स्टेटमेंट, यानी हमारा आंसर पी से शुरू होके क्यू पे खत्म होगा। क्या हमारे पास ऐसा कोई आंसर है? है, ऑप्शन नंबर डी है, यानी कि हमारा आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन डी। तो इस तरह से हम अपना ऑप्शन मार्क करके आगे बढ़ सकते थे। तो ये थे हमारे आज के कुछ क्वेश्चंस। मुझे आशा है कि आपको अप्रोच कैसे करना है ये समझ आ गई होगी। अगर आपको अभी भी नहीं पता लगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ताकि मैं इस टॉपिक पर और वीडियोस बना सकूं। तो चलिए आज के लिए विराम लेते हैं, जल्दी मिलेंगे अपने अगले लेक्चर के साथ। Thank you so.